काम किया उन्होंने।
बहुत बड़ा
चार बच्चे होने के बावजूद भी बंदा बिल लेकर आया है, उसे पता है कि चार बच्चे होने की जिम्मेदारी और परिवार पे आने वाले संकट क्या होते हैं। आप मजाक उड़ा रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं। बिल ने ये कहा है सबसे कि तुमसे कह रहे हैं कब से, भारत के विकास में तुम अपना अहम रोल कर लो, जितने हो चुके हैं काफी, अब कुछ तोल मोल कर लो, मैं भी कंट्रोल कर लूं, तुम भी कंट्रोल कर लो, तुम भी कंट्रोल कर लो। आहा, भावनाओं पे कंट्रोल करो, अपने विरोध पे कंट्रोल करो, और ये बिल, ये बिल पास होने दीजिए। हम दो हमारे दो के सिस्टम से अलग रहते हो क्यों? उनसे कह रहा हूं जो इस बिल का विरोध कर रहे हैं। हम दो हमारे दो के सिस्टम से अलग रहते हो क्यों? औलादें ज्यादा हो जाएं बाद कष्ट सहते हो क्यों? कैसी शिक्षा है, कैसी इच्छा है, कैसा ये प्लान है? तालियां। बोझ के तले अब दबा हुआ ये हिंदुस्तान है, नारे तो नहीं हो माने। सत्तर साल हो गए हम दो हमारे दो, लेकिन हो रहा है हम दो हमारे दस। तो अब क्या करें, कानून लाना ही पड़ेगा। नारे तो नहीं हो माने, लॉ के आगे अब तो झुक लो, सरकारी है जो भी सुविधा, सबका सारे मिलके सुख लो। हम भी दो के बाद रुक लें, तुम भी दो के बाद रुक लो, तुम भी दो के बाद। वरना होगा क्या, कानून आना बहुत जरूरी है कि जनसंख्या पर करो नियंत्रण, तोड़ो सारे भरम भरम। सारा देश सुने, एक अच्छे कानून के आगे कोई न रखे दीन धर्म, और दो से ज्यादा बच्चे होंगे आएगी तब शर्म शर्म, दो से ज्यादा बच्चे होंगे आएगी तब शर्म शर्म, वरना कानों में गूंजेगा ये गाना भी गरम गरम। ओ किया किया क्या किया क्या किया रे सनम, किया किया क्या किया। ये बिल पास होना चाहिए।
इसका विरोध क्यों?
चौहान साहब, आपने जो एक कविता के माध्यम से जो जागरूकता देने का काम किया है, हम लोग भी यही चाहते हैं कि लोगों को जागरूकता हो। और हम दो हमारे दो का इम्पैक्ट आप ही से शुरू हुआ कि आप कहते हैं हमारे दो ही बच्चे हैं, तो जागरूक लोग हैं वो हैं। और अभी भी जागरूकता और सहमति मैंने एक सहमति बने, एक विचार विमर्श हो, इस पर डायलॉग हो जाए और उसके बाद बिल लाए।
लेकिन आप कह रहे हैं कि जागरूकता दीजिए, सत्तर साल से तो आपने दे दी ना जागरूकता।
जो कई बार हम कवि लोग हैं बेशक ग्रुपों में बढ़ जाएं, लेकिन मन में जो देश के प्रति हित की बात आती है वो आती है, वो आती है, और वो इसलिए आती है क्योंकि हम नागरिक हैं, कवि से पहले हम एक नागरिक हैं, और हम लोगों को भी वो बात आती है।
सबके साथ, वो सबके साथ, यहाँ बैठे सबके साथ, ये सबके साथ है।
चारू जी, अब ये केवल नेताओं की गलती नहीं, घरों में बुरा हाल हो रहा है। अब मैं किसी दल विशेष की बात नहीं करता, लेकिन सुनो एक हास्य व्यंग का छंद कि एक पत्नी ने पति जी से कहा सुनिए जी, एक पत्नी ने पति जी से कहा सुनिए जी, तीन बच्चे मेरे प्यारे प्यारे होने चाहिए। ए गंभीर मत बनो यार, ताली वाली बजा दो।
एक पत्नी ने पति जी से कहा, सुनिए जी, तीन बच्चे मेरे प्यारे प्यारे होने चाहिए। उसकी सहेली बोली, मेरी भी तो बात सुनो। अपने पति से वो बोली सहेली खुंदक में कि उसकी सहेली बोली, मेरी भी तो बात सुनो, मेरे चार गोरे चार कारे होने चाहिए, मेरे गोरे चार और चार होने चाहिए। तीसरी सहेली बोली, जितने भी दोनों के हो। तीसरी सहेली बोली, जितने भी दोनों के हों उतने तो मेरे कुल सारे होने चाहिए। अब पति क्या बोला कि पतियों ने कहा बात ठीक है मगर सुनो, हमारी मर्जी से भी तो दुलारे होने चाहिए, हमारी मर्जी से भी दुलारे। कुछ ना कुछ यही चलता रहा देश में, और उसी का नतीजा ये है कि तमाम योजनाएं हमारी शराब की तरह निगल जाती हैं, हमारी आबादी बढ़ती हुई और आने वाली पीढ़ी के लिए हम क्या कर रहे हैं।
बोल छे बोल छे।
लेकिन एक बात कही अभी विनीत भाई ने, तीन इंजन की सरकार बताई, तीन इंजन की सरकार की दो इंजनों से नहीं चला काम। केंद्र की बात होती है, अभी नगर निगम के चुनाव हुए, तीसरे इंजन, तीसरा इंजन अगर कहीं खराब होता है तब भी बात रुकती है, दो हो तीन हो इंजन। यूपी के अंदर जो काम योगी ने करा, सुनो इंजन की बात साहब, एक पैरोडी मस्ती वाली कि गाड़ी बुला रही है, यूपी में आ रही है, गाड़ी बुला रही है, यूपी से आ रही है, दो इंजनों के बाद ये तीजा लगा रही है, गाड़ी बुला रही है, यूपी में आ रही है। अब क्या करा पहले इंजन ने यूपी के अंदर? सुरक्षा की गारंटी, डॉन वाला राज्य था, वहां बुरा हाल था, स्कोर रोमियो चलाया। सुनो मस्ती ले जाओ बच्चों, कि जितने भी डॉन कर दिए मौन, जितने भी डॉन कर दिए मौन, ऐसा सबक सिखाया करके तमाम निपटाया काम, रास्ता नया दिखाया। अब स्कोर रोमियो मुर्गे बना रही है, मुंह को सुजा रही है, गाड़ी बुला रही है, यूपी में आ रही है। और क्या किया बेहतरीन काम, के भोले का धाम कह के श्री राम, सुनो तीसरा इंजन, के भोले का धाम कह के श्री राम, फिर से उसे बनाया, सबको थी आस, किया विकास, ये विश्वास दिलाया। भारत सजा रही है, दुनिया पे छा रही है, गाड़ी बुला रही है, यूपी में आ रही है। दो इंजनों के बाद भी तीजा लगा रही है, गाड़ी बुला
तीजा।
ये अखिल अखिलेश जी की सरकार से अखिलेश जी की सरकार से बेहतर है योगी सरकार?
रही है।
देखिए, इन्होंने कहा ना कि कर दी वो मौन, तो मौन तो कर दी, लेकिन वो वाले मौन की जो भाजपा विरोध वाले थे वो डॉन डॉन हो गए मौन, भाजपा विरोध वाले, भाजपाई डॉन तो अभी भी घूम रहे हैं।